करते हैं। सुमित, क्या टेक दिया गया है Sun Pharma पे?
देखिए, मेजर ब्रोकरेज हाउसेस तो उस पर तेजी की ही बात कर रहे हैं। सबने ही यहाँ पर एक सुर में बाय साइड पे, आउट परफॉर्म साइड पर रेटिंग्स दी हैं। एक हैंगओवर की बातचीत जिसकी अभी आप कर भी रहे थे, वो भी यही मान रहे हैं कि जो हैंगओवर है वो अब कुछ हद तक वाइप आउट होता हुआ दिखाई पड़ रहा है। बहुत लंबे अंतराल से इस तरह के हैंगओवर से की वजह से ही स्टॉक नहीं चल पा रहा था। जेपी मॉर्गन ओवरवेट रेटिंग करीब छह सौ पचहत्तर, मैक्वेरी आउट परफॉर्म रेटिंग सात सौ, मॉर्गन स्टैनली ओवरवेट रेटिंग साढ़े सात सौ पांच के आसपास के। सबने ये बात पहले तो ये बोली कि जो नंबर्स थे उसके बाद से स्टॉक की री रेटिंग हो गई है, तो अमेरिकन बिजनेस उनका अच्छा कर ही रहा है और साथ ही साथ इनके जो स्पेशलिटी कारोबार है वहां से भी एक अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। तो ये तो रही नंबर्स की बात, लेकिन नंबर्स के साथ साथ जो रिसेंट डेवलपमेंट्स है कंपनी के, कॉर्पोरेट डेवलपमेंट्स जो हो रहे हैं वो भी कंपनी के फेवर में आ रहे हैं। तो इसीलिए फार्मास्यूटिकल स्पेस में सबसे बड़ा अंडर परफॉर्मर और उससे रिलेटेड पॉजिटिव खबरें अगर आना शुरू हो जाए तो ये शायद आउट परफॉर्मेंस में बदल सकता है। इसलिए री रेटिंग की पॉसिबिलिटीज ब्रोकरेज हाउसेज मान रहे हैं और सात सौ, सात सौ दस के आसपास के टारगेट्स यहां से आते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। जितना अभी आशीष ने अपनी बात की थी, ब्रोकरेज हाउसेस की रिपोर्ट्स में भी आपको एक माइल्ड सा ही अपबीट दिखाई पड़ेगा। बहुत ज्यादा तेजी की बात नहीं है, बहुत ज्यादा गिरावट भी नहीं मान के चल रहे हैं। क्रेडिट स्विस की एक आउट परफॉर्म रेटिंग है, करीब करीब दो सौ पैंसठ रुपए के टारगेट्स हैं। घरेलू फर्म्स में एमके की एक रिपोर्ट आई है, दो सौ पैंसठ रुपए के टारगेट्स वो भी दे रहे हैं। सिटी की एक रिपोर्ट है, वो न्यूट्रल स्टांस मेंटेन रख रहे हैं और करीब करीब दो सौ पंद्रह का टारगेट दे रहे हैं। तो बहुत हद तक माइल्ड या तो फॉल या माइल्ड, बहुत बड़ी तेजी की बातचीत नहीं है। हाँ, कमेंट्री वाइज सबने बात साफ की कि जो सिगरेट कारोबार है उसमें रिकवरी अनुमान से ज्यादा तेज हुई है, जितना अनुमान तो उससे कहीं ज्यादा बेहतर रिकवरी है। एफएमसीजी का नंबर्स भी अनुमान से बेटर है। रिस्ट्रक्चरिंग की संभावनाएं हैं बाजार में और उसको लेकर ब्रोकरेज हाउसेज अभी वेट एंड वॉच मोड पे हैं, शायद वहां से कुछ फैसले आते हुए दिखाई पड़े और एक बड़ी वैल्यू लॉकिंग एफएमसीजी में हो सकती है। ये कुछ चीजें हैं जो उन्होंने संभावनाओं के तौर पर रखी है।
मालवीय साहब, कैसे अप्रोच करेंगे आप?
अशोक लेलैंड की तो इनफैक्ट दस बजे आज एक एनालिस्ट कॉल है, उसके बाद कुछ अपग्रेड्स आते हुए दिखाई पड़ेंगे। लेकिन ACC केस में मेजरली ब्रोकरेज हाउसेस भी बहुत कंजर्वेटिव है नंबर्स के लिहाज से। जेफरीज की एक रिपोर्ट आई है, बाईस सौ का टारगेट है, वो सबसे बुलिश टारगेट फिलहाल वही है। लेकिन बाकी स्टांस में Morgan Stanley equal weight rating है करीब अट्ठारह सौ नब्बे का टारगेट, नोमुरा न्यूट्रल रेटिंग है करीब सत्रह सौ दस रुपए का टारगेट। तो ब्रोकरेज हाउसेस ने भी ये बात साफ की कि बहुत ज्यादा एक तो एक्सेप्शनल आइटम थे इस, इस पूरी नंबर्स के अंदर, तो बहुत कुछ उसकी वजह से डिस्टॉर्ट होता हुआ दिखाई पड़ा है। लेकिन हाँ, वॉल्यूम में कमी है, अनुमान से थोड़े नीचे आंकड़े देखने को मिले हैं। एबिटा करीब करीब चार परसेंट अनुमान से कम आया, जिसकी अभी आशीष बात कर रहे थे कि कॉस्ट बढ़ी है, उसका इंपैक्ट कंपनी के मार्जिन पे हुआ है, वो यहाँ पर भी देखने को मिला है। स्टाफ कॉस्ट खासतौर से बढ़ती हुई दिखाई पड़ी है इस क्वार्टर के अंदर। और एक चीज काफी क्रूशियल है कि ऑपरेटिंग परफॉर्मेंस गोइंग फॉरवर्ड लग रहा है कि थोड़ा और बेटर साइड पर आ सकती है, इसीलिए सेलेक्टिव ब्रोकर्स ने यहाँ पर अपने अब स्टांस तेजी की तरफ रखा है। लेकिन majorly equal weight neutral side पर ही रेटिंग्स देखने को मिल रही है।
चलिए, तो आपने।
सबसे बड़ी टॉपिक के तौर पे मोतीलाल ओसवाल ने इस पर एक नई रिपोर्ट निकाली है। उन्होंने बात कहा है कि इस पूरे स्पेस में इस कंपनी की पैट काफी मजबूत है और वेल पोजीशनड है इस पूरे सेक्टर में। F I twenty one twenty three को लेकर अनुमान भी करीब 21 से 22 परसेंट बढ़ाया है और सेक्टर की टॉप पिक तो ये है ही, लेकिन ये बात साफ है कि ब्लू स्टार वोल्टास जिसके नंबर्स भी अवेटेड हैं, उसमें उन सबके मुकाबले सबसे वेल पोजीशनड है वैल्यूएशन के लिहाज से। तो अगर कोई भी कंपनी देखनी है तो उन मोतीलाल ओसवाल मानता है कि Whirlpool एक बेहतर पिक हो सकती है व्हाइट गुड स्पेस के अंदर।